हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग teaching_aptitude का फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे वीडियो में पहली बार आए हैं, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे चैनल का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। फर्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा क्या है? शिक्षा क्या है बोल रहा है, तो शिक्षा क्या है? ऑप्शन नंबर डी होगा, शिक्षा ज्ञान एवं अनुभव है। दूसरा क्वेश्चन है, बाल केंद्रीय शिक्षा से अभिप्राय है। बाल शिक्षा से क्या अभिप्राय है? तो बाल शिक्षा से क्या अभिप्राय है? तो ऑप्शन नंबर डी होगा, अध्ययन करते हुए कि बालक कैसे पढ़ेगा तथा सीखने की परिस्थितियां उत्पन्न करना। तीसरा क्वेश्चन है, शिक्षक को ऐसे विद्यार्थियों को पढ़ाना चाहिए जो कैसा होना चाहिए? प्रतिभाशाली हो, बंद बुद्धि के हो, सामान्य हो, सभी प्रकार के हो। तो इसमें आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मतलब विद्यार्थी जैसा भी हो एक शिक्षक को क्या करना है, सभी तरह के विद्यार्थियों को पढ़ाना है। चौथा है क्वेश्चन, शिक्षा के लिए उपयुक्त है। शिक्षा के लिए क्या उपयुक्त है? ऑप्शन सी होगा, सेमेस्टर पद्धति। पांचवा क्वेश्चन है, आधुनिक शिक्षा का वास्तविक लक्ष्य हो सकता है। आधुनिक शिक्षा का वास्तविक लक्ष्य क्या हो सकता है? बालक में उत्तम आदतों का निर्माण। छठा क्वेश्चन है, शिक्षा के सब सूत्रों में केंद्रीभूत गुण माना जाता है। तो ऑप्शन ए होगा, मानवीयता। सेवन नंबर, छात्रों को सिखाने के लिए खोज पद्धति का आविष्कार किया गया है। तो इसमें होगा option number B, high school स्तर पर। क्वेश्चन है, शिक्षक का विद्यालय में सर्वोच्च कार्य है। तो शिक्षक का विद्यालय में सर्वोच्च कार्य क्या है? ऑप्शन ए, छात्रों का मार्गदर्शन करना। क्वेश्चन नाइन, किस व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक ने शिक्षण का पुनर्बलन सिद्धांत दिया है? क्या होगा answer? V S Skinner, option A. Next है, निम्न में से कौन शिक्षण कुशलता से संबंधित है? क्या होगा आंसर? ये सभी, ऑप्शन डी। इसमें आपका श्यामपट्ट पर लिखना, प्रश्नों को हल करना, प्रश्न पूछना, ये सब एक शिक्षण कुशलता के संबंधित आता है, इसलिए इसमें ऑप्शन नंबर डी होगा, ये सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन किया, मतलब किसने किया था? मॉन्टेसरी ने, option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर बारह, एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य बढ़ावा देता है, तो क्या होगा आंसर इसका? ऑप्शन बी, सहयोग की भावना को क्या करता है? बढ़ावा देता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षा की भूमिका, तो शिक्षा की क्या भूमिका होनी चाहिए? ए, सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता की। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, जिस प्रक्रिया में व्यक्ति दूसरों के व्यवहार को देखकर सीखता है ना कि प्रत्यक्ष अनुभव के को कहा जाता है। मतलब एक व्यक्ति जब दूसरों से देख करके सीखता है तो उसको क्या कहेंगे? सामाजिक अधिगम, option number A. Next question, question number पंद्रह, शिक्षा में फ्रोबेल का महत्वपूर्ण योगदान था का विकास, तो क्या होगा? Kindergarten, option number B. Question number सोलह, एक प्रभावशाली अध्यापिका होने के लिए यह महत्वपूर्ण है। क्या महत्वपूर्ण है प्रभावशाली अध्यापिका होने के लिए? तो ऑप्शन नंबर डी होगा, प्रत्येक बच्चे के संपर्क में रहना। क्वेश्चन नंबर सत्रह, अध्यापक के रूप में आपकी प्राथमिकता क्या होगी? तो इसका आंसर क्या होगा? अध्यापिक, अध्यापक के रूप में आपकी प्राथमिकता क्या होनी चाहिए? व्यवसाय की प्रतिबद्धता व निष्ठा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, अठारह, एक अध्यापक को छात्रों के कल्याण हेतु क्या करना चाहिए? तो एक अध्यापक होने के नाते छात्रों के लिए क्या करना चाहिए? यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी करना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी क्या क्या है देखते हैं। छात्रों की समस्याओं को समझना चाहिए, छात्रों के लिए पौष्टिक आहार की व्यवस्था करनी चाहिए, छात्रों की दैनिक गतिविधियों का निरीक्षण करना चाहिए, तो इसमें सभी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उन्नीस, शिक्षण समझ के क्रियाकलापों के स्तर को बढ़ाए रखने के लिए महत्वपूर्ण विषय है इनमें से सभी। तो क्या क्या महत्वपूर्ण विषय है? प्रबंधन, कुशल प्रशासन, योग्य शिक्षक होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर बीस, शिक्षा के स्तर में हादसा के मुख्य कारण क्या है? तो हादसे के मुख्य कारण क्या क्या हो सकता है? छात्रों की लापरवाही हो सकती है, शिक्षकों की अपांगता हो सकती है, अभिभावकों की विचार मगनता हो सकती है। तो इसमें क्या होगा? ऑप्शन डी, इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस हम लोग देखते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से मूल्यांकन शिक्षक के लिए किस रूप में सहायक है? तो किस रूप में सहायक है? तो इसमें होगा इनमें से सभी, ऑप्शन डी। क्या क्या है देखते हैं। यह क्रिया शोध हेतु नए मार्ग को खोलता है। शिक्षक अपने छात्रों को विभिन्न समूहों में वर्गीकृत कर सकता है। शिक्षक अपने छात्रों को तत्काल प्रतिपुष्टि दे सकता है। क्वेश्चन नंबर बाईस, शिक्षण में विद्यार्थियों की अधिकतम भागीदारी संभव है। तो क्या होगा इसमें? ऑप्शन बी होगा, चर्चा विधि द्वारा। तेईसवां क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा व्यवस्था का स्वरूप है। तो इसमें क्या होगा? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। क्या क्या हो सकता है? योग्य शिक्षक, विशिष्ट विद्यालय, विशिष्ट पाठ्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस, शिक्षा में ten plus two plus three पद्धति को किसने प्रस्तावित किया? किसने प्रस्तावित किया था? कोठरी कमीशन। तो ऑप्शन ए होगा। क्वेश्चन पच्चीस, छात्रों की आवश्यकताओं और रुचियों को जानने में शिक्षक का ज्ञान इस विषय से संबंधित है। तो किस विषय से संबंधित होना चाहिए शिक्षक का? छात्रों की आवश्यकताओं और रुचियों को जानने के लिए ऑप्शन बी, शिक्षा का मनोविज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, शिक्षा क्या करती है? तो शिक्षा क्या करती है? तो इसमें ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त तीनों कार्य करती है। तो क्या क्या हम लोग देखते हैं? संस्कृति का संरक्षण करती है, संस्कृति का हस्तांतरण करती है, संस्कृति का विकास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, शिक्षा के चरित्र विकास के उद्देश्य के समर्थक हैं उपयुक्त सभी। क्या क्या है? Herbert, Mahatma Gandhi, doctor Radhakrishnan. Question number अट्ठाईस, सीखना विकास की प्रक्रिया है, किसका कथन है? वुडवर्थ का, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर उनतीस, छात्रों को अभिप्रेरणा प्रदान करने हेतु उत्तम उपाय है। तो क्या उपाय होना चाहिए? नवाचारों का प्रयोग। नवाचारों मतलब नए विचारों का प्रयोग करना चाहिए, ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीस, शिक्षण अधिगम का विश्लेषण है। तो क्या है विश्लेषण? उपयुक्त सभी। क्या क्या हम लोग देखते हैं? अर्थपूर्ण सामग्री, सार्थक सामग्री, तार्किक शोध्यता। Thank you watching this video.